बड़ा ही अद्बुत है ये काल्स्तंब पुत्र हनुमान माँ पुत्री अंजना ये तो तुम्हें भी ज्याद था कि अनिमेश ब्रत में निरंतर सुर्द्वे प्रदिश्ट्री ठिकाई रखने से मनोश्य जीवन भर के लिए दिश्ट्रहीन हो सकता है हनुमान को इस परिश्या के कारण समस्त बड़ानी शक्तियों को त्याग करना पड़ा था किन्दो तुमने कठोर सायम के साथ इस प्रत का पालन किया उसी ने हनुमान को बल प्रदान किया और वो संकट से मुक्त हो पाए मेरा वरत सफल रहा मेरा पुत्र संकट से मुक्त हो गया पुत्री तुम्हारे नेत्र तो चले गए आप क्यों बलाब कर रही है मा मेरे नेत्रों की ज्योती चली गई तो क्या हुआ माता पिता के नेत्रों की ज्योती तो उनकी संतान ही होती है मेरा पुत्र जब आएगा न तो उसकी दृष्टी से मैं पूर्न संसार देखूंगे पुत्री अंजना आज तुमने यह सिद्ध कर दिया कि एक मा अपने पुत्र की कुशलता के लिए कुछ भी कर सकती है मा ऐसी ही होती है रिशिवर मैंने तो केवल अपना करतभ यह निभाया है माता पिता के नेत्रों की दृष्टी उनकी संतान होती है प्रणाम गोरु माता आयुष्मान भवपुत्र हनुमान तुम यहां एकांत में क्या कर रहे हो तुम्हारे कालस्ताम को इस तरह निहारने से प्राता शिग्र नहीं हो जाएगी पुत्र आप उच्छे थी कह रही हैं गुरु माता हनुमान क्या हुआ पुत्र तुम इतने उदास दिखाई दे रहे हूँ कोई विशेश बात है क्या पुत्र गुरु माता ना जाने क्यूं मुझे व्याकुलतासी हो रही है मुझे हर और माही मा दिखाई दे रही है ना जाने आज क्यों मा की इतनी चिंता हो रही है किन्तो मैं अपनी शिक्षा पूर्ण किये बिना उनके पास नहीं जा सकता अरु शिवर अंजना की दृष्टी वापस लाने का कोई तो उपाय होगा कोई उपचार महाराज केसरी अनिमेश जैसे कठोर ब्रस से नश्टो ही दृष्टी को वापस लाने का उपचार कताचित असंभो है सेना पती कहीं तो किसी के पास होगा इसका उपचार जाहिए राजवर से आसपास के बड़ोसी राज्यों से योग वैद्यों को डून कर लाइए शिक्र जाहिए अवशिमाराज अब हमें आग्या देरी शिवर आप सब का करने आड़ चलो अजना चलो हनुमान तुम चिन्ता छोड़ कर अपनी शिक्षा पे ध्यान दो और तुम्हारी माता भी तो यही चाहती है न कि तुम अपनी शिक्षा पूर्ण करके उनके पास लोटो हाँ गुरु माता मुझे आशंका हो रही है कि इतने अल्प समय में मेरी शिक्षा पूर्ण हो भी पाएगी या नहीं अनुमान की आशंका सत्य है देवी संग्या प्रणाम सिक्षा प्रदान करने के लिए समय बेहदी अल्प शेश है मैं भी समय के नियम से बंदा हूँ संद्याकाल के पश्चात और प्राताकाल के पूर्व मैं तुम्हें सिक्षा नहीं दे सकता अन्यता कालकुम शेत्र से लोटते ही मैं तुम्हारी सिक्षा आरंब कर देता कोई बात नहीं गुरुदेव मैं शीग्र से शीग्र आपके द्वारा दिये गए ज्यान को आत्मसाथ करने का प्रयास करूँगा मुझे तुम पर विश्वास है हनुमान कि तुम शीग्री अपनी सिक्षा फून कर लोगे बस अब कोई अन्य बादा ना आए वस्वानर पाला की शिक्षा को रोकने के लिए एक मात्र यही उपाए है अश्वो सहित सूर्य देव के रत की चोरी सबते कह रहे हैं लंकेश सूर्य देव का रत नहीं होगा तो सूर्य दय नहीं होगा और प्राता काल से साइन काल तक शिक्षा परदान करने के नियम से बंदे सूर्य देव शिक्षा ही नहीं दे पाएंगे हनवान की शिक्षा रोकने के लिए मैं किसी की भी सहायता करने के लिए प्रस्तत हूँ मेरे पुत्र के साथ हुए अन्याय का प्रतिशोध लेने के लिए यहीं एक सर्वोत्तम उपाए है सूर्य देव के रत और घोडों के स्थान के बारे में बताऊंगा और वो देव मंत्र भी दूँगा उन्हें अपने मंत्रों के साथ प्रयोक करके वो सूर्य देव के अश्वों पर भी नियंत्रण कर लेगी तो फिर इस शुबकारे में विलंब कैसा आज ही इस कारे को तंपन्न करते हैं करते हैं कर दो कर दो क्या हुआ वेद्राज? आप चुप क्यों हैं? आप कुछ बोलते क्यों नहीं? क्या आप अंजना के नेत्र की जोती वापस ला सकेंगे? आप सब तो महान विद्वान वैद हैं? क्या अनिमेश ब्रत के द्वारा गई हुई? नेत्र की जोती वापस लाने का कोई उपचार नहीं है आपके पास? अनिमेश ब्रत के समय तूरे के महा तेज से गई हुई द्रिश्टी को हम वापस नहीं ला सकेंगे इसका उपचार असंबल है अमेश गयती स्वामी स्वामी कहा है अप? मैं यहीं हूँ प्रिये स्वामी मैं यहीं हूँ तुमारे पास स्वामी मैं जानते हूँ कि आप और सब मेरे लिए बहुत दुखी हैं किन्तों दुखी होने की कोई आवश्यक्ता नहीं मुझे तो सबसे अधेक सुख का आभास हो रहा है सुख का आभास? मेरा मन बहलाने के लिए गह रही हूँ नेत्रों की जोती जाने से सारा जीवन अंदकार मैं हो जाता है तुमारे दुख तुमारी पीड़ा की कलपना का आभास है मुझे स्वामी, जब देख सकती थी तो सदा कुछ ना कुछ देखकर मन यहां-वहां भटकता रहता था किन्तु अब मैं मात्र आपको और हनुमान को ही देखती हूँ आप दोनों में ही मेरा मन लगा रहता है सच मानिये स्वामी, मुझे तनिक भी दुख नहीं हो रहा है ना जाने हनुमान पर क्या भीतेगी जब वो तुम्हें इस अवस्था में देखेगा आपको देखने का बहुत मन हो रहा है मा, कैसी है आप जाओ पुत्र, अपने गुरुदेव के पास जाओ अपने जीवन की पूर्णता प्राप्त करो अपनी शिक्षा दीक्षा पूर्ण करकर मैं तुम्हारी प्रतीक्षा करो अपनी मां का स्मरण चक्र जब भी मेरा मन तुम्हारी मुख चंद्र को देखने के लिए व्याकुल होगा मैं आकाश मिस्थित इस चंद्र को देखने के लिए मां मेरी शिक्षा पूर्ण होने में बस चार दिन ही शेश हैं जब मेरी शिक्षा पूर्ण हो जाएगी तो मैं सीधे आपके पास आ जाओंगा एक पल भी नहीं रुखूंगा सीधे आपके पास आओंगा मां मैं पूरे मनोई योग से अपनी शिक्षा पूर्ण करूंगा बस कोई अन्य बाधा ना आए इतनी रातरी को कौन हो सकता है तिव आशूर अती संदर लग रहे हो तुम सब किन्तु मुझे बड़ा दुख है क्योंकि तुम सब की बली देनी होगी मुझे यहां से ले जाओंगी मैं तुम सब को तुम सब के नाम गायतरी, प्रिहती, उष्णीश, जगती, त्रिष्टुप, अनुष्टुप, पंक्ती, तुम सूर्यदेव के साथ अशु, सूर्यदेव की साथ किर्दे, जगत को आलोकित करने वाला प्रकाश, अब तुम सब शक्ती बनोगे लंकेश की, करने और मुट नार्यदेव प्रेव प्रेवकेश, हूँते, जगते, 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 जगते! अधिक मत उचलो अश्वो शीग ही तुम मेरे और परुन देव के बताय हुए मंत्रों में बतकर मेरी जयंत्रन में होके कौन है वहाँ? कौन है वहाँ? प्राणाम गुरु माता क्या हुआ पुत्र तुम अभी तक विश्राम के लिए नहीं गये? मुझे निंद्रा ही नहीं आ रही थी किन्तो आप यहाँ इस समय क्या कर रही है? मैं तो यहाँ अश्वो के देखभाल के लिए आई थी किन्तो तुम यहाँ कैसे आ गए? वो मुझे इतनी रात्री को किसी की ध्वानी सुनाई दी थी तो मुझे शंका हुई तो मैं चला आया मेरे अतिरेक्ट अन्या कौन यहाँ आ सकता है? तुम्हारी सजक्ता यह सिद करती है कि तुम कितने अच्छे शिश्य हो और यही सजक्ता तुम्हारे भावी जीवन में काम आएगी किन्तु अब जाकर तुम विश्राम करो तभी प्रातहकाल में तुम शिक्षा के लिए पूर्ण उर्जा और स्फूर्ती के साथ प्रस्तुत हो पाओगे उच्छे थे गुरु माता, प्राणाम तुम शिक्षा के लिए प्राणाम माना आयोशी, माना भोशू, माना अश्वशू, विरिष्रा माना विविरान रुद्रभामिनो, व्यादीर विश्मंतहा, सदमित्वा हवामहे ओम अस्त्राइफटू अब बरुन देव का दिया गया मंत्र और इसके बाद, ये सबी यश, वो मेरे वश में होंगे गुरू माता के होते हुए भी, समस्तो अश्वई इतने व्याकुल और अशान क्यों है? कि अfelा दित ओ बना और इतनल आतनल और ने कहे अप मत्राइब का दो वात्वा यही क्या क्या हो रहा है वहां कौन है आप यहां क्या कर रही है यह क्या किसी ने गुरु माता का जद्म भेज बना कर जल से गुरु देव का रक्स चुरा लिया है कौन हो सकता है यह मुझे पता लगाना ही होगा पुरु मज़ को पुरु में प्राइब यहां कर रहा है